नमस्कार, first India news के खास प्रोग्राम शख्सियत में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आपके साथ मैं हूं आयुषी महर्षि। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है वो किसी पहचान की मोहताज नहीं है, क्योंकि दादा साहेब फाल्के अवार्ड हो या फिर कई अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जो कि उन्होंने खुद के नाम किए हैं। इसके अलावा भी देखिए कई सारी बातें, कई सारे अवार्ड जो कि उन्हीं से जानेंगे। हमारे साथ मौजूद है Salim Diwan. बहुत बहुत स्वागत सर आपको first India पर।
Thank you very much, thank you so much for inviting me. Thank you.
Salim ji, Rajasthan के झुंझुनू से आप आते हैं, राजस्थान से लेके मुंबई तक का सफर कैसा रहा और किस तरह के चैलेंजेस आपने फेस किए?
नहीं, मैं उनको चैलेंजेस नहीं बोलूँगा। वो तो जब भी आप ज़िंदगी में कुछ ऐसा करना चाहते हो कि जो एक नॉर्मल लाइफ से हटके है, तो चैलेंजेस तो रहते ही हैं। तो मेरे साथ भी वैसा ही कुछ रहा कि ज़िंदगी में कुछ पाना है, कुछ लगा कि कुछ आउटस्टैंडिंग करना है, तो चुनौतियाँ तो रहती है हर किसी की ज़िंदगी में। वो मेरे साथ भी रहा और मैं लकी रहा कि मुझे फैमिली ने सपोर्ट किया और, और मैं उस उन रास्तों को मैं खुशी-खुशी जी पाया।
अच्छा सर, अभी आपने फैमिली का जिक्र किया, तो आपके एक ब्रदर हैं पॉलिटिक्स में हैं, एक बिजनेस में है, क्या सोचा आपने कि मुझे बॉलीवुड में जाना है?
नहीं, हर किसी की इंडिविजुअल चॉइस होती है। हम सब लकी हैं कि हमारे घर में ना परिवारवाद का कोई प्रेशर नहीं है।
अच्छा, बॉलीवुड में आपने शुरुआत बॉलीवुड डायरीज के साथ में की, धमाल मचाया उसने, वाकई में कई दर्शकों ने पसंद किया उसको, उसके बारे में कुछ बताइए।
हाँ, बॉलीवुड डायरीज बोलते हैं ना कि आपका पहला प्यार है वो। और मैं हाँ, जब मैं एक्टिंग स्कूल से फ्री होके मैंने थिएटर किया, थिएटर के बाद जब मुझे फिल्म मिली बॉलीवुड डायरीज़, तो बॉलीवुड डायरीज़ में मुझे बहुत मज़ा आया। और बॉलीवुड डायरीज़ मैंने जैसे बताया कि वो मेरा पहला प्यार रहा है। और मैं एक्टिंग स्कूल के बाद जब भी मैंने ऑडिशन देने शुरू किए, मैंने थिएटर कंप्लीट किया, उसके बाद मुझे फ़िल्म मिली और उसकी एक जर्नी रही उस फिल्म की कि मुझे फ़िल्म कैसे मिली। और, और मैं, मैंने अपने आप को झोंक दिया था उसमें कि मुझे पहली बार कोई ऐसी फ़िल्म मिली है जो बचपन से मैंने सपना देखा था वो पूरा होने जा रहा है। सो, बहुत मज़ा आया उसमें और इस बात की खुशी हुई कि मैंने इतनी मेहनत की और उसका लोगों ने इतना अप्रिशिएट किया और इंटरनेशनल लेवल पे उसको इतने सारे अवार्ड्स मिले। मैं कैलिफोर्निया गया और सैन फ्रांसिस्को में मुझे वहाँ के गवर्नर ने नॉमिनेट किया। जब आप कुछ करते हैं लाइफ में और आपको जब अप्रिशिएट करे, आप, आपकी ऑडियंस आपको प्यार दे, तो उससे बड़ा अप्रिशिएशन और
जी। अच्छा सलीम जी, क्योंकि फर्स्ट मूवी के अंदर तो आपको भरपूर प्यार मिल गया, लेकिन अब जो आपकी मूवी आ रही है 9 अगस्त को, आलिया बासु गायब है, इसका भी मैंने ट्रेलर देखा और ट्रेलर देखने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि यूथ को काफ़ी इंस्पायर करेगी, यूथ को बहुत पसंद आएगी ये मूवी। इस मूवी को लेकर के कुछ बताएंगे?
You are right कि ये मूवी उस बॉलीवुड डायरी से डेफिनेटली डिफरेंट है और ये यूथ को कैटर करती है और यूथ के लिए फ़िल्म है, वैसे सबके लिए है बट ये ड्रामा है।
अच्छा सलीम जी, एक मेरा सवाल, क्योंकि आलिया बासु गायब है, यानी कि क्योंकि हम इनैक्ट कर पाते हैं सबसे पहले मूवी के नेम से, तो आलिया बासु गायब है, इस टाइटल ये इस तरह का क्यों, और उसके बाद में मूवी के अंदर क्या कुछ इंटरेस्टिंग रहेगा, जरा कनेक्ट करके बताइएगा।
यस, ये आपने ट्रेलर देखा, आपको ट्रेलर में लग रहा है कि किसी ने किडनैप किया है और रैंसम की बात चल रही है, बट ये फिल्म इतनी नहीं है, फिल्म उससे बहुत ज़्यादा है, जो कि मैं यहाँ पे रिवील नहीं करूँगा, वो आपको 9 तारीख को थिएटर में देखने को मिलेगा।
हाँ।
और यूथ की बात जो आपने कही ना, क्योंकि यूथ से रिलेटेड फिल्म है ये, because मैं थोड़ा इंग्लिश के चैप्टर्स भी हैं और लैंग्वेज भी हमने इंग्लिश वाला रखा है, सो इंग्लिश इंग्लिश और हिंदी का मिक्स है इसमें। तो यू या या
और आजकल तो चलन भी है इंग्लिश का, क्योंकि कोई प्योर हिंदी नहीं बोलता, कोई प्योर इंग्लिश नहीं बोलता, और इंग्लिश बहुत ज़्यादा चल रही है और शायद यही वजह है कि अट्रैक्ट काफ़ी ज़्यादा करेगी ये यूथ को।
या हाँ।
इसके अलावा भी कई सारी आपकी शॉर्ट मूवीज़ आई, मूवीज़ आई है, उसको लेकर थोड़ा इन्फॉर्मेशन देंगे, because sir मैं जब पढ़ रही थी और मैं जब देख रही थी तो मुझे लगता है कि वो अनस्टॉपेबल एक गिनती थी <laughs> जो कि शायद मैं नहीं बता पाऊंगी।
<laughs> नहीं, मैं जब भी फ्री होता हूँ तो मुझे ऑफ़र आते हैं शॉर्ट फिल्म्स के। तो नॉर्मली क्या होता है, लोगों में ये होता है कि मैंने फीचर फिल्म की है, मैंने वेब सीरीज़ की है, तो मैं शॉर्ट फिल्म नहीं करूँगा, बट ऐसा नहीं है मेरे साथ। मुझे कुछ सिनेमा पसंद आता है, मुझे कुछ स्क्रिप्ट बहुत अच्छी लगती है तो मैं कर लेता हूँ। तो उसी श्रृंखला में बहुत सारी शॉर्ट फिल्म्स हैं मेरी, म्यूज़िक वीडियोज़ हैं। तो अभी मेरे दो म्यूज़िक वीडियो रिलीज़ पे हैं जल्दी, और एक वीडियो जो है वो हमारे राजस्थान की मिट्टी से रिलेटेड है, वो कि यहाँ के सैनिक कैसे जाते हैं बॉर्डर पे लड़ने के लिए और फिर वापस आते हैं। तो उस पर एक बहुत अच्छा, बहुत प्यारा एक म्यूजिकल शॉर्ट फिल्म है, वो वो रिलीज़ होने वाली है इन सम टाइम.
आपकी एक शॉर्ट फिल्म मेरे को याद आ रही है, for me for the world.
<laughs>
<laughs> मुझे लगता है कि सभी लोगों को काफ़ी पसंद आई थी, viewership उसकी काफ़ी ज़्यादा थी।
Yes yes for me for the world हमारे देश की ऐसी पहली फिल्म है जिसको सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल अवार्ड मिले। अभी तक अराउंड 225 अवार्ड्स मिल चुके हैं। सो, वो फिल्म थी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पे।
और sir being an actor life में एक मोमेंट ऐसा आता है जो कि आपके लिए लाइफ चेंजिंग साबित हो जाता है, हर एक्टर की ज़िंदगी में आता होगा। आपके लिए कौन सी वो मूवी, कौन सी वो शॉर्ट फिल्म या म्यूज़िक वो लाइफ चेंजिंग आपके लिए रहा?
नहीं, मेरी लाइफ चेंजिंग फर्स्ट फिल्म ही रही मेरे लिए, बॉलीवुड डायरीज मेरी लाइफ चेंजिंग रही।
बॉलीवुड डायरीज
उससे मुझे उम्मीद नहीं थी कि लोग इतना मुझे प्यार करेंगे, मुझे इतना अप्रिसिएशन मिलेगा इंटरनेशनली। तो वो मेरे मैं लकी रहा उसमें। और उसके बाद आ, मैं थोड़ा चूजी रहा काम में। सो, उसके बाद मुझे एक फ़िल्म आई मेरी जो रिलीज़ पे है, दिसंबर जैन तक रिलीज़ होगी, वो मैंने की और उसके बाद ये आलिया बासु गायब है, ये मुझे ऑफ़र हुई। तो मैंने, मुझे इसमें कैरेक्टर मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा मुझे कि इसमें कितने डायमेंशन इस कैरेक्टर में, तो मैंने इसको एक्सेप्ट किया।
और क्योंकि अभी आपने जानकारी दी तो ऐसे में मैं अपने दर्शकों को भी बता देती हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो अभियान लाया गया था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उनको सर पहले ही इनिशिएट कर चुके थे।
हाँ, right।
Sir but being a Rajasthani background, आपको क्या लगता है कि राजस्थान के अंदर क्या बेटियों को अभी भी उतना पढ़ाया जा रहा है जो गवर्नमेंट जितना प्रमोट कर रही है, क्या लोग उसको अपना पाए हैं लाइफ में, या फिर कौन से वो चेंजेस है जो भी राजस्थान में आना बाकी है?
नहीं, हमारे राजस्थान प्रदेश में ना बेटियों को, को बहुत महत्व दिया जाता है if you compare to other states. हाँ, पहले हुआ करता था, शायद पुरानी वाली जनरेशन में ऐसा हुआ, हुआ होगा, I am not aware about it, but अभी ऐसा नहीं है।
सर इसके अलावा एक और कैंपेन आपके द्वारा इनिशिएट किया गया विच इज़ नशा मुक्त भारत, और आप तो खुद ही ग्लैमर इंडस्ट्री से ताल्लुक रखते हैं। सर ड्रग्स बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, युवा नशे की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं, क्या लग रहा है कि क्या बदलाव आना चाहिए?
ये शुरुआत मैंने नहीं की थी, ये डैडी ने शुरुआत की थी नशा मुक्त भारत।
अच्छा।
तो डैड के बाद हम हमने इसको कंटिन्यू किया और ग्लैमर वर्ल्ड में बढ़ रहा है ऐसा कुछ नहीं है, बट मेरा ये मानना है कि लाइक इस मैटर ऑफ अवेलेबिलिटी, ये बस मिलना नहीं चाहिए। ये गवर्नमेंट को इनिशिएट लेना चाहिए कि इसकी अवेलेबिलिटी नहीं हो। और सिनेमा जगत ने तो बहुत अच्छा इनिशिएट लिया है कि आप फिल्म शुरू होने से पहले आपने देखा होगा कि तंबाकू का एक ऐड आता है थर्टी सेकंड, ये कंपलसरी है, इंटरवल भी आता है, या आप इसको अवॉइड नहीं कर सकते।
हम्म। ऐड आता है, इंटरवेल में भी एक ऐड शो दिखाते हैं। हम्म।
तो ये इनिशिएट है और लोग इसके लिए जागरूक रहें, यही ज़रूरी है।
सर सिनेमा में एक बदलाव आया है और उस बदलाव को एक क्रांतिकारी बदलाव हम बोलें तो कह सकते हैं, क्योंकि पहले मूवीज़ बनती थी, थिएटर में लगती थी, रिलीज़ होती थी, सब लोग देखने जाते थे। पर अभी सर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स आ गए और वो इतने ज़्यादा आ गए हैं कि आप घर में बैठो और आपके सामने मूवी आ जाएगी। सर इसको आप एज अ पॉजिटिव मानते हैं सिनेमा के लिए या नेगेटिव मानते हैं?
देखो, सिनेमा के लिए पॉजिटिव है। ओटीटी की वजह से हमें ज़्यादा ऑडियंस मिली है और इससे ज़्यादा लोगों में अवेयरनेस आई है और लोग ज़्यादा एंटरटेन हो रहे हैं और ज़्यादा लोग देख रहे हैं। और सिनेमा तो बढ़ ही रहा है, तो सिनेमा बढ़ेगा और टाइम के हिसाब से चीज़ें बढ़ती बढ़ती जाएंगी, लेकिन थिएटर वहीं रहेंगे। ऐसा नहीं थिएटर कम होने वाले हैं। शायद आपका यही क्वेश्चन होगा कि थिएटर, हाँ
सर, हाँ सर मैं यही जानना चाह रही थी, क्या पता कि थिएटर का रिप्लेसमेंट हो जाए कि because
मैं मैं आपके आपके जवाब से पहले ही मैं समझ गया था कि आपका ये क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है मुझसे कि शायद थिएटर कम हो गए होंगे। नहीं, थिएटर कम नहीं हो रहे हैं, थिएटर कम होंगे भी नहीं। थिएटर का अलग एक्सपीरियंस है। आप थिएटर में जाते हैं तो एक इवेंट होता है आपके लिए कि आप पूरी फैमिली के साथ जाते हैं, आप पॉपकॉर्न खाते हैं, घर से बाहर जाते हैं, हाँ शेड्यूल किया जाता है एग्जैक्टली, और ड्रेसअप होते हैं उसके लिए, आप मूवी देखने जा रहे हैं तो एक एक एंटरटेनमेंट है वो, तो उसका एक अलग फील है, अलग मज़ा है।
और ये शेड्यूल किया जाता है पहले से कि कल मूवी देखने जाया जाएगा।
सो वो कभी कम नहीं होगा। कोविड के बाद लगने लगा था कि शायद थिएटर बंद होंगे।
पर सर क्या ये माना जाए कि ओटीटी बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कि प्लेटफॉर्म दे रहा है, अ, न्यू कमर्स को भी?
एग्जैक्टली, इट्स गुड, अच्छी बात है, दे रहा है, बिल्कुल।
और सर क्योंकि काफ़ी सारे सवाल हैं मेरे मन में भी, क्योंकि अभी ख़त्म नहीं हुए हैं सवाल। सर ने अवार्ड्स इतने ज़्यादा जीते हैं, सर की मूवीज़ इतनी सारी है, सर कई सारे सवाल आपसे और पूछेंगे, पर क्योंकि वक्त एक बहुत छोटे से ब्रेक का हो गया, जल्द हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम शख्सियत में, और हमारे खास मेहमान Salim Diwan जी भी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। सर सवाल कई सारे हैं, लेकिन एक खुलासा मैं हमारे दर्शकों के लिए कर देती हूँ, और वो ये कि एक्टर होने के साथ साथ Salim Diwan जी एंटरप्रेन्योर भी हैं। और अभी तो सर हमारे गवर्नमेंट भी काफ़ी ज़्यादा प्रमोट कर रही है एंटरप्रेन्योर्स को। झुंझुनू से आप वहाँ आते हैं, वहाँ पे भी कई सारे एंटरप्रेन्योर्स हैं।
बिल्कुल, एंटरप्रेन्योरशिप तो झुंझुनू और शेखावाटी के ब्लड में, और मैं वहाँ प, पला बड़ा हूँ तो तो है मेरे खून में है वो। सो मैंने, हमारा फैमिली बिजनेस है, उसमें काफ़ी मैंने कंट्रीब्यूट किया। सो मुझे अच्छा लगता है ये सब करना।
एक संदेश जो कि आप देना चाहें कि बिकॉज आप अपना पैशन भी फॉलो कर रहे हैं, एज वेल एज आप बीइंग एन एंटरप्रेन्योर, हम ये भी कह सकते हैं कि आप देश की भी सेवा कर रहे हैं, इसको माना जा सकता है। एक संदेश कि आप दोनों लाइफ को कैसे मैनेज करें?
नहीं, आपको लाइफ में इंसान वही करता है जो उसको बहुत अच्छा लगता है, जो उसको पसंद आता है, उसको अच्छा लगता है, उसको उसको फिर वो टाइम नहीं देखता है।
पसंद आता है।
हम जो फिल्म शूट करते हैं हम नहीं देखते हैं। सेम वे लाइक आप बिजनेस करते हो, आप कुछ भी काम करते हो जहाँ पे आपको मज़ा आ रहा है, तो फिर फिर नो लुकिंग बैक, फिर कुछ देखना नहीं है।
सलीम जी, जितना धमाल आपने एक्टिंग में मचाया है उतना ही बड़ा आपका दिल है। ऐसा मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैं बताऊंगी हमारे दर्शकों को भी कि इन्होंने 40 गर्ल चाइल्ड है जिनको अडॉप्ट किया है। क्या वो बात है सर, समझाइएगा।
आ, बस मुझे, मैंने बताया मुझे अच्छा लगता है। और गर्ल्स चाइल्ड अडॉप्शन की जो बात थी वो आ, वापस मैं बोलूँगा कि डैड से मिली हम मुझे, और डैड बहुत ख्याल रखते थे, ऑर्फनेज में जाते थे, उनके साथ अपना बर्थडे सेलिब्रेट करते थे, उनके साथ खाते थे, और एक महीने में एक बार तो उनके साथ उनका डिनर होता ही था, तो बैठते थे। तो वो मैं उनको देख के बड़ा हुआ हूँ। तो मुझे लगा कि मैं बॉम्बे में कुछ स्ट्रीट गर्ल्स को मैंने देखा जो नाली के रोड साइड पड़े हैं और वो उनको कुछ देखभाल करने वाला नहीं है और बहुत पुअर कंडीशन में है। तो मैंने उनको अडॉप्ट किया, एक स्कूल में एडमिट एडमिशन दिलवाया उनको, और मैं भी मेरा जो बर्थडे या स्पेशल डे होता है तो मैं उनके साथ सेलिब्रेट करता हूँ, ऑर्फनेज में जाता हूँ, उनके साथ टाइम स्पेंड करता हूँ।
सर, जो कोविड का टाइम था सभी के लिए बहुत ज़्यादा टफ टाइम था। उस टाइम पे कुछ लोग थे जिनको अपने घर पहुंचना था, उनके लिए घर पहुंचना मुश्किल हो गया था। कुछ लोगों का काम धंधा बंद हो गया था, काम नहीं कर पा रहे थे। उस टाइम पे आपने जिस तरह से लोगों की मदद की, सोनू सूद फाउंडेशन के साथ आप जुड़े हुए भी हैं, कैसा एक्सपीरियंस वो रहा और क्या अभी भी वो आप कंटिन्यू कर रहे हैं?
तो Sonu Sood is my friend और नेबर भी है मेरे वो। तो जब हम सब लोग घर पे ही थे, कुछ काम था नहीं, तो काफ़ी फ़ोन कॉल्स आ रहे थे सबके पास कि कुछ करना चाहिए, कुछ करना चाहिए, लेबर वहाँ फंसी है, वहाँ फंसी है। सोनू ने बहुत अच्छा काम किया कि बसें अरेंज करवाई और वो फिर आगे बढ़ते बढ़ते गए और हम लोग सब साथ में जुटे रहे। और एक मोमेंट आया कि सबको इंजेक्शन की ज़रूरत थी उस टाइम, तो वो इंजेक्शन्स मैंने उनको अवेलेबल करवाए।
हाँ।
तो एक टीम वर्क रहा हमारा सबका।
और सर वो सिर्फ एक इंजेक्शन नहीं था, वो न्यू लाइफ थी उनकी।
<laughs> हाँ, वो सही लोगों तक पहुंच गया, ये ये खुशी की बात है।
सर उस टाइम पे कई सारी स्टोरीज देखने को मिली थी कि कोई यहाँ से वहाँ जाना चाहता है, इस तरह से हेल्प की गई। एक इंसिडेंट जो आपके आपके दिल को छू गया हो, कभी आप ना भूल पा रहे हो कि एक वैसा हुआ, क्योंकि आपने तो एक नई लाइफ दी उनको।
माँ मत पूछिए सवाल आप, मैं मैं रो दूंगा आपको।
<laughs>
ऐसी बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी बातें हैं।
इतना इमोशनल मोमेंट था सर वो, क्योंकि हम लोग तो शायद घर से बाहर नहीं निकल रहे थे, टीवी में बैठकर देख रहे थे, पर क्योंकि आप तो लगातार उनकी मदद कर रहे थे, उनके साथ आपकी मौजूदगी थी, क्या सर वो एक्सपीरियंस था फिर भी?
ओह my God, बहुत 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 मतलब बहुत ही दर्दनाक मंजर था वो कि लोग इतने परेशान हो गए थे कि लोगों ने बिहार और यूपी और अपने गांव, अपने शहर जाने के लिए पैदल चलना शुरू कर दिया। और आपने देखा होगा कि ट्रेन आई और बसेस आई और उनको कुचल दिया, लाइक वेरी बैड कंडीशन। तो जो हो सकता था हमारी टीम से, हम सब ने मिलके वो किया।
सर दादा साहेब फाल्के अवार्ड, मुझे लगता है कि जो भी एक्टर इंडस्ट्री में आता है उसका सपना होता है। सर जब मैं आपके अवार्ड्स की लिस्ट देख रही थी, एक लंबी लिस्ट <laughs> मुझे देखने को मिली थी, क्योंकि सिर्फ यही नहीं, भारत में नहीं अंतर्राष्ट्रीय तौर पे भी आपको कई पुरस्कार मिले हैं।
जी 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 जी।
आप ही सर जरा बता दीजिए दर्शकों को, मैं तो इतना नहीं बता पाऊंगी।
हाँ, मैं मैंने बोला कि मैं थोड़ा सा क्लासिकल और आर्ट पे यकीन रखता हूँ, तो लकीली मुझे वैसी फिल्में ऑफ़र होती है। तो मेरी फिल्म है for me for the world, जिसको अराउंड 225
मेरी पर्सनल फेवरेट है सर।
अवार्ड्स मिले हैं उसको, और बॉलीवुड डायरीज़ को बहुत सारे अवार्ड्स मिले थे। उसके बाद एक फ़िल्म मैंने कुरान की, तो उसको बहुत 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 नॉमिनेशन मिले।
जी।
तो बस लोगों का प्यार मिलता है तो उससे खुशी मिलती है और मोटिवेशन मिलता है कि आप आगे और काम करें।
बट सर जब कोई राजस्थान से जाता है तो आपको लगता है कि राजस्थान के कल्चर को बॉलीवुड में और ज़्यादा दिखाने की और निखारने की ज़रूरत है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि अभी क्या हो रहा है कि ये सब्सिडी चल रही है सभी स्टेट्स में, तो राजस्थान में सब्सिडी कम है।
फिफ्टीन परसेंट सब्सिडी है, तो यहाँ का कल्चर इतना एक्सप्लोर नहीं हुआ है। बाकी जो मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, गुजरात और उत्तर प्रदेश।
ये ये सब्सिडी आपको से थोड़ी एक नॉर्मल भाषा में हमारे दर्शकों को समझानी पड़ेगी।
हाँ, सब्सिडी मतलब अगर यहाँ फिल्म आप शूट करते हैं, यहाँ के लोकल एक्टर्स को आप कास्ट करते हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ स्टेट आपको इतना फंड देती है, ये कंडीशन होती है। यूपी में अगर आप यूपी में फिल्म शूट करोगे आप, तो यूपी के एक्टर्स को आप कास्ट करोगे तो आपको अराउंड 2.50 करोड़, लाइक ढाई से तीन करोड़ रुपए कुछ वहाँ की गवर्नमेंट देती है। तो ये फैसिलिटी हमारे राजस्थान में नहीं है। तो अगर ये शुरू करती है हमारी गवर्नमेंट तो डेफिनेटली यहाँ का कल्चर एक्सप्लोर होगा और यहाँ के लोकल स्टेट के एक्टर्स को ज़्यादा काम मिलेगा।
बीइंग अ राजस्थानी सर, क्या लगता है कि कौन-कौन से ऐसे मुद्दे हैं राजस्थान के जिन पर वर्क किया जाना चाहिए? बिकॉज़ सर राजस्थान के अंदर चेंजेस तो आए हैं, आप भी जानते हैं काफ़ी चेंजेस आए हैं, लोग जागरूक हुए हैं, बट अभी भी कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं, क्योंकि मैं वापस उसी पे आना चाहूँगी क्योंकि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जागरूक हुए हैं, पर जागरूकता अभी उन रूरल एरियाज तक इतनी ज़्यादा नहीं पहुँची है।
नहीं, राजस्थान का मैं कल्चर की और आर्ट की बात करूँ तो बहुत सुंदर है और इस कल्चर को, इस आर्ट को थोड़ा और एक्सप्लोर करना चाहिए। This is what I want. तो इसके लिए गवर्नमेंट की मदद की ज़रूरत होती है और गवर्नमेंट अगर सपोर्ट करेगी तो डेफिनेटली फिल्म मेकर्स यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे एक्सप्लोर करेंगे और यहाँ के लोकल एक्टर्स को जो बॉलीवुड में काम कर रहे हैं उनको ज़्यादा काम मिलेगा, ज़्यादा एक्सप्लोर करने को मिलेगा।
सलीम जी, आपके जो अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं उनके जो कहा जा सकता है कि जो मॉरल स्टोरीज उससे निकल रही है वो बहुत अच्छी निकल रही है। मैं रिवील नहीं करना चाहूंगी, मैं चाहूंगी आप ही बता दीजिए दर्शकों को।
नहीं, आप है ना मेरी फिल्मों से ज़्यादा मॉरल स्टोरी की उम्मीद ना करें <laughs> क्योंकि अभी जो मेरी फिल्म आ रही है आलिया बासु गायब है, उसमें ऐसा कुछ नहीं है, कुछ मॉरल स्टोरी है और कुछ संदेश दे के आपको जाएगी।
<laughs>
आ, सिनेमा बनता है एंटरटेनमेंट के लिए, फिर सिनेमा बनता है एंटरटेनमेंट के लिए और फिर सिनेमा बनता है एंटरटेनमेंट के लिए। तो आपको चाहिए एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट एंड एंटरटेनमेंट।
एंटरटेनमेंट आपको मूवी देगी।
तो ये फुल ड्रामा है जिसमें एंटरटेनमेंट होगा। हाँ, कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जिसमें आपको एंटरटेनमेंट भी होता है और संदेश भी मिलता है। जैसे राजू हिरानी की फिल्में होती है तो उनमें दोनों चीज़ होती है, बट सब फिल्में ऐसी नहीं होती।
बट सर क्या आप कुछ और भी प्रोजेक्ट्स पे वर्क कर रहे हैं साथ ही साथ?
हाँ, मैं कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ और टाइम आते आते आपको <laughs>
जाने कि नए नए सरप्राइजेस का वेट करना पड़ेगा, लेकिन फिलहाल 9 अगस्त तक का वेट करना पड़ेगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
और क्योंकि ट्रेलर तो हाल है देख ही सकते हैं सभी दर्शक, जिसके अंदर यूथ को एक, एक यूथ के लिए कहा जा सकता है कि यूथ काफी ज्यादा पसंद करेगा। सर जर्नी की अगर बात करें तो अभी तक जर्नी कैसी रही, क्या कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिले? बट क्योंकि आपके लिए मैं पॉजिटिव इसलिए कहूंगी क्योंकि आपने, आपकी तो पहली मूवी ने धमाल मचा दिया था, जो शायद इतना ज्यादा स्ट्रगलिंग आपके लिए नहीं रहा होगा, क्योंकि अगर स्टार्टिंग अच्छी हो जाती है तो मुझे नहीं लगता कि इतना ज्यादा प्रॉब्लम्स आती है।
नहीं, आप स्ट्रगल वर्ड गलत है ये।
हाँ, आपने बोला स्ट्रगल कर, हाँ ये जर्नी है।
ये जर्नी है, ये जर्नी है, आपको हाँ, जीना पड़ता है, वो उस, उस आ, उन उन पड़ावों को पार करना पड़ता है अगर आपको कुछ अचीव करना है तो।
हम्म
तो वो मेरे साथ भी रहा और स्ट्रगल नहीं है, वो मज़ा आता है उस उस मंजिल तक पाने के लिए जो रास्तों से गुजरना पड़ता है, तो वो रास्तों में मज़ा आता है और एंटर उनको उनके साथ है ना मज़ा करना चाहिए, उनमें दुखी नहीं होना चाहिए कि मुझे वो मिल नहीं रहा है। टाइम लगता है चीज़ों को, जाते नहीं लगता है कि आप गए और आपको मिल गया। आपको डॉक्टर बनना है तो पाँच साल इंतज़ार करना पड़ेगा, फिर इंटर्नशिप करनी पड़ेगी, फिर आपको पोस्टिंग मिलेगी, तो पाँच छः साल उसमें लगते हैं। अब आपको एक्टर बनना है, आप चाहते हैं आप जाओगे इमीडिएटली आपके लिए रोल पड़ा है और आप जाके हीरो बन जाओगे, नॉट पॉसिबल.
सर मैंने आपकी फैमिली की बात करी तो फैमिली में तो हमने डिस्कस कर लिया कि आपकी फैमिली में तो कोई नेपोटिज्म नहीं है, पर बॉलीवुड से कभी-कभी ऐसी भनक आती रहती है कि वहाँ पे नेपोटिज्म होता है, इसको मौका नहीं मिलता, उसको मौका नहीं मिलता। बीइंग एन एक्टर आपको कैसा लगता है?
देखो, नेपोटिज्म इज़ नॉट राइट, सही नहीं है वर्ड।
बट क्या वहाँ पर नेपोटिज्म है आप मानते हैं?
नहीं, मैं नहीं मान।
तो Bollywood is a clean industry, सभी को मौका मिलता है। इफ यू आर टैलेंटेड, अगर आप में वो टैलेंट है तो आपको मौका मिलेगा।
कितने बॉलीवुड एक्टर्स के फैमिलीज हैं जिन जिनको मौका मिला लेकिन वो सक्सीड नहीं कर पाए। अभी जो काम कर रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं, वो तो इंडस्ट्री से नहीं है,
और और वो सुपरस्टार है।
सुपरस्टार है। तो ऐसा नहीं है कि उनको चांस नहीं, उनको चांस तो दिया ही ना इंडस्ट्री ने, बाहर के ही हैं सब वो जो काम कर रहे हैं और काम मिलेगा। बस आपका क्राफ्ट इतना अच्छा होना चाहिए कि आपको कोई ना नहीं बोले, उस पर काम करना बहुत ज़रूरी है।
Salim ji, back to back movies hit आप दे रहे हैं, सोशल वर्क आप कर रहे हैं, लोगों के लिए काम आप कर रहे हैं। मैं किस किस क्षेत्र में आपसे सवाल पूछूं, पर फिलहाल मैं ये जानना चाहूंगी कि उन यूथ को लेकर के आपका क्या संदेश रहेगा जो यूथ ट्राई कर रहे हैं बॉलीवुड में आने का, बॉलीवुड में अपनी छाप छोड़ने का, उनका ड्रीम है बॉलीवुड के अंदर आना। लेकिन आपने जो वर्ड कहा, मुझे लगता है कि स्ट्रगल अभी मैं यूज करने वाली थी, पर अब मैं स्ट्रगल वर्ड यूज नहीं करूंगी उनकी जर्नी को लेकर के।
बेटर लाइक uh, मैं इस पूरे स्टेटमेंट को तीन वर्ड्स uh, में सम अप करूँगा, dedication, hard work and consistency. ये होना बहुत ज़रूरी है कि आप कितने डेडिकेटेड हैं, कितना हार्ड वर्क कर सकते हैं और कंसिस्टेंसी। आपने किया छः महीने, मुझे भी एक फेज़ आया मेरी ज़िंदगी में, मुझे काम नहीं मिल रहा था और जो मुझे काम मिल रहा था तो मुझे लगा मैं ये काम नहीं करना चाहता।
पर क्या वो निराशाजनक था? आपने सोचा कि नहीं मैं एग्जिट कर लेता हूँ?
नहीं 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 नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। मुझे लगा कि ये एक पड़ाव है, जाएगा ही, डेफिनेटली मेरे लिए अच्छी स्क्रिप्ट्स हैं इंडस्ट्री में और उस पर मैं काम करूँगा। ये डेडिकेशन होना बहुत ज़रूरी है। ये आत्मविश्वास अगर आपके अंदर नहीं है ना तो आपका टिकना बहुत मुश्किल है। तो ये मेरे अंदर शुरू से ही था। आपको लोग नेगेटिव वाइब भी देते हैं कि you don't look like Shahrukh Khan and your height is not like Hrithik Roshan, आप कैसे सर्वाइव करोगे, आप कैसे क्या करोगे, ये सब बातें होती रहती है, नेगेटिविटी आपको सुननी पड़ती है, बट आपका कॉन्फिडेंस कितना स्ट्रांग है आप आप कितने कितने डेडिकेटेड हैं इस पर डिपेंड करता है। तो मैं कभी हिला नहीं। हाँ, थोड़ा निराश होता था कि यार ये मुझे वो चीज़ें क्यों नहीं आ रही जो मैं करना चाह रहा हूँ, वो रोल्स क्यों नहीं ऑफ़र हो रहे मुझे। तो ऐसा होता है, बट आप कंसिस्टेंसी बनाए रखते हो, आप डेडिकेटेड रहते हो। तो मैं जब भी खाली होता था तो मैं थिएटर करता था, तो मैं थिएटर में टाइम स्पेंड करता था, अपने क्राफ्ट पे काम करता था। तो क्राफ्ट पे काम करना ज़रूरी है। मैं ऑडिशन करता था तो उससे मुझे खुशी मिलती थी और ये विश्वास रहता था कि डेफिनेटली मेरे लिए स्क्रिप्ट है जो जिस पे मैं काम करूँगा। और अभी मुझे यकीन है कि आगे मेरे लिए बहुत सारे स्क्रिप्ट्स हैं जिस पे मैं काम करूँगा इंशाअल्लाह।
और सर बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है ये जानना भी कि आलिया बासु गायब है, इस कैरेक्टर को लेकर के आपने किस तरह से अपने आप को प्रिपेयर किया, किस तरह की स्टार कास्ट रही?
यह स्टार कास्ट इसमें सब पुराने दिग्गज कलाकार हैं, राइमा सेन, विनय पाठक जी, जिन्होंने कितनी सारी हिट फिल्में दी हैं और थिएटर के बड़े कलाकार हैं वो। और ये जब कैरेक्टर मेरे पास आया तो मैं, प्रीति सिंह इसकी डायरेक्टर है, प्रीति सिंह ने मुझे सुनाया है कैरेक्टर की, सलीम ये कैरेक्टर है, ऐसा ऐसा करना है। तो मैं कहीं रिलेट नहीं कर पा रहा था इससे, बिकॉज़ किडनैपिंग तो मैंने लाइफ में कभी सोचा ही नहीं। तो किडनैपिंग का थॉट लेना मेरे लिए बहुत हैवी था।
जी।
सो, जब आप किसी कैरेक्टर को प्ले करते हो ना, तो कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में उसका कुछ अंश होना चाहिए। Normally if you really portray someone's life on screen, तो you should have somewhere something in your life also. तो मुझे लगा मैंने कभी तो किडनैप किसी को सोचा भी नहीं, किडनैप कैसे करूँगा मैं, तो मैं रिलेट नहीं कर पा रहा था इस कैरेक्टर से। मैं सोचते रहा सोचते रहा, मैं मैंने बोला प्रीति मैं कर नहीं पा रहा हूँ इसको, मैं कहाँ से लेके आऊँ।
फिर से वो इंस्पिरेशन कहाँ से आई कि आपने देखा, और वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है।
या फिर मुझे लगा, फिर मैंने इस इस कैरेक्टर के पास्ट को पढ़ा कि ये लड़का कहाँ से आता है, इसकी अपब्रिंगिंग कहाँ से हुई, ये कहाँ पला बढ़ा, इसने अपना टाइम कहाँ स्पेंड किया और इसके फ्यूचर प्लान क्या है।
हम्म।
जब मैं इसके फ्यूचर प्लान में गया ना, वहाँ जाके मैं कनेक्ट हुआ कि ये लाइफ में कहाँ जाना चाहता है और क्या करना चाहता है, इसके प्लान्स क्या हैं, क्या ट्रिक कर रहा है। वहाँ जाके मैं कनेक्ट हुआ, फिर मैं फिर मेरे लिए बहुत ईजी हो गया इस कैरेक्टर के साथ जीना। और फिर मैंने इसको पूरा जिया इस कैरेक्टर को और बहुत मज़ा आया मुझे। और विनय पाठक जी सीनियर एक्टर हैं, उनके साथ स्क्रीन शेयर करना मतलब फर्स्ट डे तो मैं बहुत नर्वस था, फिर उन्होंने मुझे लाइक कंफर्ट किया कि नहीं नहीं कुछ नहीं है।
और सर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जब तक आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे कैरेक्टर के साथ में तब तक वो स्क्रीन पे नहीं दिखेगा,
एग्जैक्टली, क्योंकि एग्जैक्टली एग्जैक्टली क्योंकि सीन किसी एक एक्टर का नहीं होता ना, सीन तो सब एक्टर का होता है, पूरा सीन होता है।
और उनमें कोऑर्डिनेशन होना बहुत ज़रूरी है।
आप वहाँ पे ये नहीं लगना चाहिए कि आ, इनकी 200 फिल्में इनकी लिस्ट में, इनकी लिस्ट में आठ फिल्में, ऐसा नहीं होना चाहिए।
हाँ।
<laughs> तो वो वो कोऑर्डिनेशन आपको देखने को मिलेगा।
हम्म।
तो हमने काफ़ी रिहर्सल्स की और काफ़ी प्रैक्टिस की, और हम जब वैनिटी में बैठते थे हम हम रिहर्सल करते रहते थे, रिहर्सल करते रहते थे। और मैं विनय सर से मैंने बहुत कुछ सीखा। इतने सीनियर एक्टर हैं बट वो जब भी फ्री होते हैं रिहर्सल करते हैं, जब भी खाली होते हैं no mobile, nothing, no chit chat, only rehearsal, only discuss discussion about this character, only discuss about this graph, only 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 this character. हाँ, उनमें एक चीज़ अच्छी है कि वो ऑन ऑफ ऑन ऑफ बहुत जल्दी होते हैं कि एक सेकंड में कैरेक्टर में चले जाते हैं। मेरे लिए थोड़ा मुश्किल था ये, वहाँ पास आ जाते हैं वो, उनके लिए बहुत ईजी था वो, इतनी सालों की प्रैक्टिस थी।
और फिर कैरेक्टर से बाहर आ जाना अचानक।
मेरे लिए मुश्किल हो गया था ये कि मैं जब कैरेक्टर में जा रहा हूँ तो मुझे टाइम लग रहा है बाहर आने में, तो मैं इनसे दूर रहता था थोड़ा। मैंने रिहर्सल किया और ये गप्पे मारना शुरू करते थे तो मैं बाहर आता था। <laughs> मैंने कहा सर आप मस्ती करो, मैं मैं मेरे स्पेस में रहना चाहता हूँ। तो आ, ऐसे मैंने इसको प्रिपेयर किया और बहुत मज़ा आया, बहुत बहुत अच्छे से निकल के आया कैरेक्टर ये।
सलीम जी, आपसे अभी बातचीत के दौरान मैंने आपके अंदर भी काफ़ी सारे कैरेक्टर देख लिए। वो कैरेक्टर एक एक्टर का कैरेक्टर मैंने आप में देख लिया, एक एंटरप्रेन्योर का कैरेक्टर मैंने आप में देखा, ट्रैवलर आप हैं, ट्रैवलिंग आप बहुत ज़्यादा करते हैं, सोशल वर्क आप लगातार करते हैं और वो सब हमने बखूबी हमारे दर्शकों को बताया भी। आपकी तरफ से भी जो आप दर्शकों के लिए कहना चाहें।
मैं आ, सिर्फ यही कहना चाहूँगा अपने दर्शकों को, आप हम सब के फैंस को, मिलने वालों को, दोस्तों को कि आ, बस आप है ना किसी इमेज में बंद के ना रहें। मैं क्या था, मैंने एलएलबी किया, फिर मैंने एलएलएम में एडमिशन लिया मुंबई यूनिवर्सिटी, तो मुझे सब एडवोकेट वकील साहब बोलते थे। तो मेरे लिए हैवी था कि यार एक एडवोकेट होके, वकील साहब होके ये ये एक्टिंग की रिहर्सल कर रहा है, ये ऑडिशन कर रहा है, तो वो इमेज को ब्रेक करना मुश्किल होता है। तो मेरे लिए हैवी लगता था मुझे। फिर मैं एक एक टाइम क्या मुझे लगा कि नहीं, मुझे किसी इमेज में बंद के नहीं रहना है। मेरा मन कर रहा है मैं ट्रैवलिंग करूँगा तो मैं ट्रैवलर हूँ, मेरा मन कर रहा है मैं सोशल सर्विस करूँगा तो मैं करूँगा, मेरा मन कर रहा है कि मैं ऑडिशन करूँगा तो करूँगा। एंटरप्रेन्योरशिप मेरे अंदर है तो मैं मेरे अंदर है,
और सर मुझे आपकी एक बात याद आई जो कि आपने शुरुआत के अंदर कही थी कि अगर आप मन से और दिल से कोई चीज़ करोगे तो शायद वो आपके लिए काम रहेगा ही नहीं, वो काम आपको कभी लगेगा ही नहीं, और इसलिए शायद वजह है कि सर जिस भी कैरेक्टर में आप गए आपने झंडे गाड़े वाकई के अंदर और आपको वाकई में वो सक्सेस मिले।
लगेगा नहीं यार, सही बात है।
हमारे साथ में एक खास शख्सियत था Salim Diwan जी, लगातार बने हुए थे। तमाम बातें हमने उनसे की और शायद सर कुछ सवाल अभी भी रह ही गए होंगे, इतने कैरेक्टर्स आपके अंदर। बहुत बहुत शुक्रिया सलीम जी हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Thank you very much, thank you, thank you, thank you.
और चलिए हमारे खास प्रोग्राम शख्सियत के लिए भी फिलहाल के लिए बस इतना ही। नमस्कार।